बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to another video and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक है, मज़े में हैं। तो जनाब ये था जुम्मे का दिन और इतना कोई प्यारा सा दिन निकला था ना, मतलब कभी बादल हो जाते थे और कभी धूप आ जाती थी। तो बस यहाँ पे जब मेरी हेल्पर आती हैं तो वो आते ही सहन पहले वॉश करती हैं, उसके बाद फिर ना अंदर से क्लीनिंग्स वगैरह करती हैं। तो बाजी यहाँ पे सहन वॉश कर रही थी और मैं दिखा रही थी कि यार आजकल मेरी बेल के ऊपर ना इतने प्यारे प्यारे फूल खिले हुए हैं ना, मतलब इतना रंगीन रंगीन आंगन लगता है, बाहर निकल के दिल खुश हो जाता है। तो बस यहाँ पे मैं अपने फूलों को देख रही थी और ख़ुश हो रही थी। उसके बाद फिर जनाब ये मेरे पास एक क्लिप पड़ा हुआ था, मैंने कहा चलो मैं ऐड कर लेती हूँ और मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। जिस दिन मेरे हस्बैंड बर्थडे छोड़ के चले गए थे ना, वो इन परिंदों के पीछे गए थे, मतलब ये उन्होंने लाहौर से मंगवाए थे, तो रात को ही दो बजे लेकर वो पहुँचे हैं। फिर इन्होंने इनको बॉक्स से निकाल के इस पिंजरे के अंदर डाला होगा, क्योंकि हम लोग तो सो चुके थे जब वो परिंदे लेकर आए थे। तो सुबह मतलब रात को ही ना उन्होंने बड़ा कस के इसको रस्सी से बांध दिया था कि सुबह उठते बच्चियाँ इनको खोल ना दें, और ये पिंजरा ऐसे ही डाइनिंग के ऊपर पड़ा हुआ था। तो बस अब जब वो उठे हैं तो तैयार वगैरह होने के बाद ना वो अब इनकी अनबॉक्सिंग कर रहे थे, तो उन्होंने उनको पिंजरे के अंदर डाल दिया था। अच्छा, उसके बाद जनाब आज थी हमारे चाचू के घर दावत, यानी भाई के ससुराल वालों की तरफ भी हो गई और मेरे चाचू का घर भी हो गया। तो हमने उनके घर दावत खाने के लिए जाना था। बच्चे ऑलमोस्ट हमारे रेडी हो चुके हैं, तो बस अब हम जाने की तैयारी कर रहे थे। मक्की एज़ यूजुअल वो कह रहे थे कि मुझे तो भाई शर्म आती है, मैं नहीं जा रहा। तो खैर बाजी ने ना हम उनके लिए खाना सारा भेज दिया था। बट अच्छा बाजी आप लोग कहेंगे, क्योंकि मैं अपनी चची को बाजी ही बोलती हूँ, तो बाजी ने उनके लिए सारा खाना भेज दिया था, लेकिन उनकी फ़ौरन से कॉल आ गई और वो फिर चले गए। कहते बस मेरा दस मिनट का काम है, मैं अभी करके आया। तो वो चले गए थे। बाकी सब मेरे घर वाले मेरा वेट करते करते फिर चले ही गए थे, क्योंकि दो घर छोड़ के तो चाचू के घर जाना था। तो फिर मैं यहाँ पे आ गई थी। बस यहाँ पे अब खाना लगा दिया उन्होंने। और इनकी दावत जो थी ना, यकीन करें फुली जो ट्रेडिशनल टाइप की दावत होती है ना, वो वाली दावत थी। इनके मेन्यू में सारे जो देसी टाइप खाने होते हैं ना वो वाले थे। चिकन का यखनी पुलाव था, वो भी बहुत मज़े का था। शामी कबाब थे, गोला कबाब थे, मटन का कौरमा था, बीफ का वाइट कौरमा था, वो भी बहुत मज़ेदार था। मक्की ने इनके खाने की खुल के तारीफ़ की थी, मतलब पूरे वीक में हमने जो दावतें खाई हैं ना, सबसे ज़्यादा तारीफ़ उन्होंने चाचू लोगों के खाने की की थी। अब उसके बाद फिर हमने मीठा खाया था। यार बंदा किसी भी आजकल ना भरोसा ना करे। छोटी बहन के हाथ में मोबाइल दिया था, मैंने कहा सारी चीज़ों की ना वीडियो बना दो, बट यार उसने कुछ भी कैप्चर नहीं किया हुआ। मैंने कहा मैं क्या व्लॉग एडिट करूँ और किस चीज़ पे वॉइस ओवर करूँ। बच्चों ने फ्रेंच फ्राइज़ खाए थे, उसने उसको भी कैप्चर नहीं किया हुआ, और बाकी ना ही किसी सैलड की वीडियो बनाई हुई है, पता नहीं क्या किया उसने क्या नहीं। अब जाके लड़ूंगी एडिटिंग करके फिर।
बहरहाल जी, जितना था मैंने एडिट कर दिया है, उसके बाद उन्होंने हमें मीठा सर्व कर दिया था। मीठे में कस्टर्ड था जो कि बहुत ही मज़े का था, यकीन करें। कभी कभी सादा सादा चीज़ें भी ना आपको बहुत अच्छी लगती हैं। तो सिंपल कस्टर्ड था और बाजी ने उसके ऊपर पीस डाले हुए थे, यकीन करें खा के मज़ा आ गया था और इतना ठंडा किया हुआ था उन्होंने। तो बस इशमल के लिए आपने मज़ीद दुआएं करनी है। अब इशमल माशाल्लाह काफ़ी बेहतर है। अच्छा, यहाँ पे मैं दिखा रही थी कि मैंने दोबारा कस्टर्ड डाल के खाया था, इतना मज़े का लग रहा था। मैं एक बार खा चुकी थी, उसके बाद फिर डाल के खा रही थी मैं, मुझे बहुत मज़े का लग रहा था मतलब। उसके बाद फिर जनाब यहाँ पे हम लोग बैठे हुए थे, काफ़ी गपशप की, तो दिन बहुत अच्छा गुजरा था। खैर क्लिप तो मैंने बहुत कम बनाए हैं, लेकिन वक्त हमने काफ़ी ज़्यादा उनके घर गुजारा था और बच्चों ने हमारे काफ़ी अच्छा खासा इंजॉय किया था। और यहाँ पे ना अशिया साइकिल चला रही है, उबैद रज़ा अपनी नानों के घर गया हुआ है ना, तो उसकी साइकिल भी नानों के घर ही है। तो इनके ना तो पाँव जल रहे थे, हालांकि ये दोपहर का टाइम था, मतलब चार पाँच बजे का टाइम था, अभी कोई शाम नहीं हुई थी। लेकिन एक तो ये था कि उस दिन बादल बादल थे, लेकिन फिर भी गर्मी तो थी ना, लेकिन इनको नहीं लग रही थी। ये लोग बहुत इंजॉय कर रही थी उनके सहन में खेलते हुए। उसके बाद जनाब यहाँ पे चाय आ चुकी थी और चाय भी बहुत मज़े की थी। तो हम लोग बैठे थे यहाँ पे गपशप कर रहे थे, फिर हमने अपनी चाय इंजॉय की, बच्चे बाहर खेल रहे थे। खैर अब्बू भाई लोग तो घर आ गए थे खाना वगैरह खाने के बाद, लेकिन हम लोग बैठे हुए थे। और मैं यहाँ पे दिखा रही थी छोटी बहन के हाथ पे रात को अपी ने ना ताजमहल बनाया था, तो मैंने कहा दिखाओ ज़रा, मैं अपने व्यूअर्स को ताजमहल की सैर करवा देती हूँ, चले अंदर चलते हैं इसके। <laughs> उसके बाद जनाब थोड़ी देर के लिए हम वहाँ पे बैठे हैं और फिर हम लोग घर आ गए थे। घर आने के बाद हमने कुछ करना तो था नहीं, तो हम लोग ग्रासिंग प्लाट में आ गए थे। यहाँ पे बच्चे बैठे हुए थे, थोड़ा सा क्लिप मैंने इनका लिया था और थोड़ी बहुत देर हम तीनों बहनें टहलती रही हैं, गपशप की है, फिर वो अपने घर चली गई, मैं अपने घर आ गई। तो बस जनाब ये थी मेरी आज की वीडियो। आई होप आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो जल्दी से लाइक कर दें, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर दें। दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।